अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती है। कौन सेना में जाएगा, कौन पुलिस में जाएगा, किसकी प्रगति होगी, कौन विदेश जाएगा, किसको टेक्निकल क्षेत्र से लाभ मिलेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, विदेश जाने का किसको योग बनना, आयात निर्यात से किसको धन लाभ होगा, राजनीतिक लाभ किसको मिलेगा, सारी बातें बताऊंगा। सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है ये भी बताऊंगा। किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि की। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत बेहतरीन है। अगर आपने नौकरी के लिए प्रयास किया है तो आपको उसमें सफलता मिलेगी। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। देश विदेश की यात्रा हो सकती है। समय अनुकूलता लिए हुए है, अपने समय का सदुपयोग करें और कीमती समय चल रहा है तो समय का सदुपयोग करिए। अगर आपने कोई ऋण ले रखा है, कर्जा ले रखा है तो उससे आपको मुक्ति मिलेगी। जो भी आपकी योजनाएं हैं, लाभकारी योजनाएं, उसमें बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रहा है। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे। यदि आप व्यापार में पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। नौकरी के लिए लाभप्रद समय चल रहा है और कोई भी नया कार्य करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है। साझेदारी में कार्य करने से थोड़ा बचने की जरूरत है। माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी। उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, लाल चंदन सूर्यदेव को अर्पित करें और स्वयं लाल चंदन का तिलक लगावें और सूर्यदेव की आराधना करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपकी जो भी समस्या है उसका समूल समाधान होगा। माली हालत अच्छी होगी। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। धन लाभ होते हुए दिख रहा है। संततियों का सुख मिलेगा। दूर देश की यात्रा होगी। माता पिता का सुख मिलेगा। प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के विवाद समाप्त होगा। धर्मार्थ कार्यों में रुचि बढ़ेगी। आध्यात्मिक प्रगति होगी। किसी आध्यात्मिक गुरु के मिलने से आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो सकता है। समाज सेवा में रुचि बढ़ेगी और लेखन कार्य से धन मिलेगा। अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। नौकरी के लिए अच्छा समय चल रहा है। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे। सावधानी क्या बरतनी है, अपने समय का सदुपयोग करना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, आज आपको क्या करना है कि दूध या दही या सफेद वस्तु दान करें। ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखने का बहुत स्पष्टवादी हैं। आपके स्पष्टवादिता के नाते आपके विरोधी बहुत सक्रिय हो जाते हैं, तो स्पष्टवादिता से बचें। थोड़ा सा डिप्लोमेटिक होने की जरूरत है। वाद विवाद से बचें। कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। यात्रा से लाभ होगा आपको। आज राजनीतिज्ञों के लिए समय बहुत अच्छा है। जो राजनीति में लगे हुए हैं उनको नया पद, नई जिम्मेदारी मिल सकती है। आज आपको राजनीतिक लाभ मिलते हुए दिख रहा है।
पदोन्नत का योग बन रहा है, नए व्यापार से लाभ मिलेगा। आर्थिक अगर कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा है, और अगर आर्थिक निवेश करते हैं तो थोड़ा सा सोच समझ करके करें, बड़ों की राय लेकर के करें। परिवार में शुभ समाचार मिलेगा, कृषि भूमि खरीदने का अवसर मिलेगा, किताबें लिख सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं, फिल्म बना सकते हैं। यदि आप पत्रकारिता के क्षेत्र में हैं तो आज आपका स्थानांतरण होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, हरा वस्त्र दान करें। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है पीच कलर, लक मीटर है छः। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक आज आपको ध्यान रखना है कि अपने मन पर नियंत्रण रखें, मन की चंचलता को नियंत्रण में रखें। आध्यात्मिक विकास होगा, राजनीतिक लाभ मिलेगा, दूर देश की यात्रा का योग बन रहा है, आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा, नए प्रकार के कार्य होने की संभावना बन रही है। रोग और शत्रु से थोड़ी चिंता हो सकती है। संपत्ति से लाभ होगा। अगर कोई प्रॉपर्टी इत्यादि कहीं पूंजी निवेश किए हैं, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस में, तो आज आपको लाभ मिलेगा। दूर देश की यात्रा हो सकती है, आयात निर्यात से धन मिलेगा, किसी उच्च पदाधिकारी व्यक्ति से आपको लाभ मिलेगा, महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, विरोधी औधे मुंह गिरेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, शेयर में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो उससे बचें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। उपाय क्या करना है, सफेद रंग का कोई भी वस्तु दान करें, दूध दही दान करें या चांदी का चंद्रमा बना के गंगा जी में प्रवाहित करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक आज आपको ध्यान रखना है कि आलस्य और प्रमाद में अपना समय व्यतीत न करें, आलस्य का परित्याग करना आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। आज आपका मनोबल काफी बढ़ा हुआ रहेगा, कार्यों में मन लगेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। पराक्रम से धन लाभ होगा, सम्मान की स्थिति मजबूत होगी, सम्मान बढ़ेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य जिसमें आपके समाज में सम्मानजनक की स्थिति बनेगी, परिवार में सम्मान बढ़ेगा और आपका मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। चतुर्दिक सफलता से मन प्रसन्न रहेगा। आवेश में आके कोई कार्य नहीं करना है, गुस्सा पर नियंत्रण रखना, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचना है। सावधानी क्या बरतनी है, पिता से किसी प्रकार का वाद विवाद न करें। उपाय क्या करना है, भगवान भास्कर की आराधना करें, ओम गृहिणी सूर्यान्वेष मंत्र का जप करें। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपके लिए अगर कोई पूंजी निवेश करते हैं तो उसके लिए लाभ की स्थिति बनेगी। नौकरी में लाभ मिलेगा, नौकरी मिलने का योग बन रहा है। यात्रा मंगलकारी होगा। कोई भी जोखिम भरा कार्य न करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे। अगर कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभदायक रहेगा और आज कोई शुभ समाचार मिलेगा, लाभ का समाचार मिलेगा। सलाह मशवरा से धन लाभ होने की संभावना बन रही है। पत्नी को नौकरी मिल सकता है, दाम्पत्य जीवन उत्तम होगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। यदि आप एकेडमिक कैरियर में अपना कैरियर बढ़ाना चाहते हैं तो उसमें एकेडमिकली आपको बहुत अच्छा रहेगा। शोध का कार्य कर सकते हैं और फाइनेंस के क्षेत्र में बड़ा लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी गोपनीयता बरतने की जरूरत है।
उपाय क्या करना है? गाय को हरा चारा खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है ग्रीन, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपका मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में वृद्धि होगी, नए तरह के कार्य करेंगे, समय उत्तम चल रहा है। कई प्रकार के स्रोत से धन प्राप्त होगा। यात्रा की स्थिति बनी रहेगी। अचानक तीर्थयात्रा, देशाटन हो सकता है। दूर देश की यात्रा का योग बन रहा है। विदेश जाने का भी योग बन रहा है। नए रोजी रोजगार के अवसर मिलेंगे। आर्थिक लाभ की स्थिति बन रही है। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो पदोन्नत का योग बन रहा है। माता पिता का सुख मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलेगा। राजनीतिक लाभ मिलते हुए दिख रहा है। रुका हुआ धन मिलेगा। षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? रोग और शत्रु से सावधान रहें। उपाय क्या करना है? अपने वाहन को आज वस्त्र गिफ्ट करें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक आज आपको ध्यान रखना है कि आप जितना मेहनत करेंगे उतना आपको लाभ मिलेगा। पराक्रम से धन लाभ मिलेगा। आपके अंदर अपरिमित ऊर्जा, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें। मान सम्मान में बढ़ोतरी का योग बन रहा है। व्यापार में लाभ होगा। व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी। विवादों से बचें। विद्यार्थियों के लिए सफलता का समय चल रहा है। आप अगर करियर को लेकर चिंतित हैं तो आपका करियर अच्छा होगा, चिंतित न हो। रोग और शत्रु परास्त होंगे। आज आपकी जो अपेक्षा से ज़्यादा धन लाभ होगा और कई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं। यात्रा भी होने की संभावना बन रही है। अस्थायी संपत्ति के मामलों में आज आपको धन लाभ होते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? किसी दूसरे पर ज़्यादा विश्वास न करें, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। उपाय क्या करना है? श्री हनुमान कवच का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक एक, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको अपने व्यापार में जोखिम उठाने से लाभ मिलेगा। जितना रिस्क लेंगे उससे बड़ा लाभ होगा। नौकरी में पदोन्नत की संभावना बन रही है, प्रमोशन हो सकता है। आपके विरोधी परास्त होंगे। मित्रों से मदद मिलेगा। आपके मित्र आज आपके सहयोगी की भूमिका में होंगे। मित्रों के सहयोग से काफ़ी बड़े बड़े कार्य संपन्न होंगे। शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। संततियों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। संतान सुख मिलेगा। कृषि भूमि खरीद सकते हैं। रचनात्मक कार्यों से लाभ मिलेगा और चतुर्दिक विकास होगा। आध्यात्मिक विकास होगा। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़ा कार्य करने की संभावना बन रही है। देशाटन तीर्थाटन हो सकता है। अकल्ट साइंस में आपकी रुचि बढ़ेगी और माता पिता का सुख मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है? नए कार्य करने से बचें। उपाय क्या करना है? गुरु माता को वस्त्र आदर सहित उपहार में दे, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण।
बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि उतावलेपन में कोई कार्य न करें। अंतरात्मा की आवाज़ को सुने, उसके दिशा निर्देशन में कार्य करें। अपने मन पर नियंत्रण रखें। पदोन्नति की संभावना बन रही है। लेखन कार्य से धन मिलेगा। लेखन कार्य में अभिरुचि बढ़ेगी। कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। पत्नी से थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है। अत्यधिक खर्च से मन उद्विग्न होने की संभावना बन रही है। खर्च पर कंट्रोल करें। तेज गति की गाड़ी न चलावें। पिता के आज्ञा का पालन करें। सावधानी क्या बरतनी है। गुरुजन की सलाह से ही नया कार्य करें। उपाय क्या करना है, पीपल पर काला तिल अर्पित करें और साथ ही साथ जल अर्पित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपके संततियों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। संतान अनुकूलता लिए हुए रहेगी, आज्ञाकारी होगी। आय के नए संसाधनों में बढ़ोतरी होगी। शेयर और ट्रेडिंग से लाभ मिलेगा। जीवन संगिनी का सहयोग मिलेगा। मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। व्यापार में बढ़ोतरी होगी। धन लाभ के नए अवसर मिलेंगे। एकेडमिक करियर अच्छा होगा। विदेश जा सकते हैं। नए तरह के कार्य होने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। आय के संसाधन बड़े ही अच्छे होंगे। अपने मित्रों का सहयोग मिलेगा। महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। राजनीतिक लाभ मिलेगा। द्रुत गति की गाड़ी चलाने से परहेज करें। सावधानी क्या बरतनी है, दूसरों के कार्य क्षेत्र में दखलंदाजी न करें। उपाय क्या करना है, चिड़िया को बाजरा जरूर खिलावें और जरूरतमंद को भोजन करावें या वस्त्र दें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है स्लेटी कलर, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि संतान का मनोबल बढ़ाना श्रेयस्कर रहेगा। संतान की आलोचना न करें, उनको उत्साहित करें। संततियों का सुख मिलेगा। किसी व्यक्ति का विरोध करने से बचें, नहीं तो आपके बेवजह शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी होगी। विरोधी सक्रिय हो सकते हैं, गुप्त शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है। परिश्रम से धन लाभ मिलेगा। जितना मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा धन लाभ मिलेगा। कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा। नए तरह के कार्य करेंगे। प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। टेक्निकल फील्ड से लाभ मिलेगा। आयात निर्यात कर सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। आज आप लेक्चरर हो सकते हैं, प्रोफेसर हो सकते हैं, वाइस चांसलर हो सकता है। आज ग्रंथ लिख सकते हैं और प्रवचन धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। सावधानी क्या बरतने, स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें और दिल के बजाय दिमाग की बात सुनें। दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लें। और उपाय क्या करना है, ओम श्री गुरुवे नमः, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है पाँच अप्रैल दो हज़ार चौबीस। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब आगे बढ़िए, प्रगति करिए, आपका चतुर्दिक विकास हो। प्रभु से हार्दिक प्रार्थना है कि आप उत्तरोत्तर विकास करें, प्रगति करें, आपके सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी हो और आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। आपका जन्मदिन शुभ और मंगलमय हो।
आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है पाँच, तो खास तौर से पाँच, चौदह, तेईस तिथि के जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है पाँच। पाँच नंबर वाले लोग के लिए वर्ष काफ़ी अच्छा है। परिस्थितियां अनुकूल होंगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, घर में नया मेहमान आएगा, एकेडमिक करियर के लिए आपका समय बहुत अच्छा है। प्रॉपर्टी इत्यादि में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो अच्छा है। जो बहुत दिन से आप प्रयास करें कार्य संपन्न हो रहा है, वर्ष आपकी प्रगति के लिए, नए कार्य के लिए और उत्तरोत्तर विकास के लिए सर्वोत्तम सिद्ध होगा। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल प्रथम चार महीने आपके लिए अनुकूलता लिए हुए रहेगा। स्वर्णिम समय है, दूर देश की यात्रा होगी, महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, माता पिता का सुख मिलेगा, प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, एकेडमिक करियर आपका अच्छा होगा। पुनः मई, जून, जुलाई, अगस्त का जो कालखंड है उत्तरोत्तर उतार चढ़ाव आ सकता है, कई तरह की चुनौतियां आ सकती है, आपके विरोधियों की संख्या में वृद्धि हो सकती है। पुनः आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये अंतिम चार महीने आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपका उत्तरोत्तर विकास होगा, प्रगति होगा, दूर देश की यात्रा होगी और नए तरह के कार्य करेंगे और देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा सिद्ध होगा। पुनः आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई और यह वर्ष आपके लिए अच्छा हो, इसके लिए आपको सावधानी क्या बरतनी है। आलस्य प्रमाद से बचें, किसी नए दोस्ती करने से बचें, जो पुराने मित्र हैं उन्हीं से अपना संबंध अच्छा रखें, माता पिता की बात को सुनें। उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत आप क्या करें कि भगवान श्री गणेश की आराधना करें, उनको पंचमेवा का खीर अर्पित करें, ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। सप्ताह का सात दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है, उसमें जो शुक्रवार का दिन होता है वह सुख, संसाधन, ऐश्वर्य, माली हालत अच्छी और प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के और सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि के लिए बहुत अच्छा समय मानते हैं आज के दिन का। तो आज अगर लगता है कि आपके यहाँ हेल्थ को लेकर दिक्कत है, पैसे को लेकर दिक्कत है, संघर्ष की स्थिति बनी हुई है और आपके घर में सुख के संसाधन नहीं मिल पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह आपका खराब है। इसके लिए आपको क्या करना है कि शुक्र ग्रह जब मजबूत होता है तो व्यक्ति के जीवन में सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी होती है, लग्जरी लाइफ होती है, गाड़ी, वाहन, माता पिता का सुख, पत्नी का सुख, महिला मित्र का सुख, ये सारी चीज़ें मिलती है शुक्र ग्रह के नाते। तो शुक्र ग्रह की कृपा से आपके जीवन में काफ़ी प्रगति होती है। तो आज के दिन आप क्या करें कि एक तो जब प्रातः काल उठें तो अपने माता पिता का थोड़ा स्पर्श करें, अपनी बहन को दूध से बना खीर जरूर खिलावें, गरीबों को खीर वितरित करें और ये ध्यान रखें कि यह नियमित कम से कम इक्कीस शुक्रवार करने की ज़रूरत है।
आप क्या करें कि जब प्रातःकाल उठते हैं तो स्नान ध्यान करने के बाद एक मंत्र मैं बता रहा हूँ, अगर इस मंत्र का आप जप करते हैं तो आपको इच्छित धन की प्राप्ति होगी। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी मम गृहे आगच्छ आगच्छ। इस मंत्र को कमलगट्टे के माले से आप जप करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। श्री सूक्त का पाठ करिए, अच्छा रहेगा। ओम श्रीं श्रीये नमः, इस मंत्र का अगर नियमित जप करते हैं और माता लक्ष्मी को कमल का पुष्प अर्पित करते हैं तो आज का दिन आपके लिए बेहतर होगा और जो ये पूरा वर्ष देखा जाए तो धन के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इसको आप करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। bhagya guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे न्यूज़ स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।